Hello friends and welcome to learneasy. दोस्तों, भारत के महत्वपूर्ण गवर्नर जनरल और वायसराय की श्रृंखला के इस पार्ट में आज जो हम बात करेंगे वो करेंगे लार्ड लिटन प्रथम की। ये वीडियो केंद्रित होगा लार्ड लिटन प्रथम पर। और इससे पहले हमने जो चर्चा की थी वो भारत के अंतिम गवर्नर जनरल और प्रथम वायसराय लार्ड लिटन के बारे में, सॉरी लॉर्ड कर्जन के बारे में चर्चा की थी, जो कि भारत के अंतिम गवर्नर जनरल और प्रथम वायसराय रहे। और इसके पिछले वीडियोस में हमने महत्वपूर्ण गवर्नर जनरल्स को कंप्लीट किया था और इस पार्ट में लार्ड लिटन प्रथम के बारे में जानकारी हासिल करेंगे। जैसे कि हमने पहले भी कहा था कि जो वरीयता हम यहाँ पर दे रहे हैं वो क्रम के हिसाब से नहीं दे रहे हैं, जिस क्रम से इनका शासनकाल रहा या प्रशासन काल रहा, हम वरीयता दे रहे हैं एग्जाम्स के हिसाब से, जो कि महत्वपूर्ण एग्जाम्स में जिनसे सवाल बनते हैं उस वरीयता के क्रम से हम वीडियोस को आपको प्रोवाइड कर रहे हैं। इस वीडियो में हम बात करेंगे लार्ड लिटन प्रथम की, इसके बाद हम लॉर्ड रिपन की बात करेंगे और इसके बाद जो हमारे बीच के जितने वीडियोस मिस हुए हैं हम उनको भी कंप्लीट करेंगे। तो ये शुरू करते हैं और बात करते हैं लार्ड लिटन प्रथम की। सबसे पहले तो लार्ड लिटन प्रथम भारत का वायसराय जो रहा वह रहा अठारह सौ छिहत्तर से लेकर अठारह सौ अस्सी तक, मतलब कुल चार सालों तक। सो अगर हम कार्यकाल की बात करते हैं तो अठारह सौ छिहत्तर से लेकर अठारह सौ अस्सी तक लार्ड लिटन प्रथम का कार्यकाल रहा। अन्य विशेषताओं की अगर बात करते हैं व्यक्तिगत रूप से तो लार्ड लिटन का जो पूरा नाम था वो रॉबर्ट बुलवेर लिटन एडवर्ड था। पूरा नाम क्या था लार्ड लिटन का? रॉबर्ट बुलवेर लिटन एडवर्ड था। साथ ही साथ जो लार्ड लिटन है वो एक प्रसिद्ध उपन्यासकार, निबंध लेखक एवं साहित्यकार था। लार्ड लिटन एक उपन्यासकार भी था, निबंध लेखक भी था और साहित्यकार भी था। और लिटन को ओवेन मेरेडिथ के नाम से जाना जाता था। ओवेन मेरेडिथ के नाम से लार्ड लिपिन को लिटन को जाना जाता था। तो इस प्रकार ये एक प्रसिद्ध उपन्यासकार, निबंध लेखक, साहित्यकार था, जिसका पूरा नाम रॉबर्ट बुलवेर लिटन एडवर्ड था। और भारत में जो कार्यकाल रहा वो कब से कब तक रहा? अठारह सौ छिहत्तर से लेकर अठारह सौ अस्सी तक। अब इसके कार्यकाल में जो सबसे प्रमुख बात रही वो ये रही कि जिस समय इसने शासन का कार्यभार संभाला, मतलब अठारह सौ छिहत्तर में, उस समय देश में बहुत ज्यादा अकाल फैला हुआ था। तो जैसे ही ये वायसराय नियुक्त हुआ उस समय देश की हालत बहुत ज्यादा खराब थी अकाल से लेकर। पूरा दक्षिण भारत दो वर्ष अठारह सौ छिहत्तर से अठारह सौ इकतीस तक भयंकर रूप से अकाल से पीड़ित रहा। मतलब इसके कार्यकाल में जब इसने स्टार्ट किया तो 1876 से 1878 तक, मतलब दो सालों तक संपूर्ण दक्षिण भारत जो था वो अकाल से पीड़ित था। साथ ही साथ दूसरे वर्ष अकाल मध्य भारत और पंजाब में भी बढ़कर फैल गया। तो जो अकाल था वो विस्तृत रूप से, बहुत ही वृहद रूप से भारत पर अपना कब्जा जमा लिया उसने लार्ड लिटन के शासनकाल में। चूंकि अकाल संपूर्ण भारतवर्ष में फैला हुआ था तो उसकी जो अकाल के कारण थे उस पर विचार करने के लिए लिटिन ने रिचर्ड स्ट्रेची की अध्यक्षता में, किसकी अध्यक्षता में? रिचर्ड स्ट्रेची की अध्यक्षता में अकाल के कारणों पर विचार करने के लिए अकाल कमीशन की नियुक्ति की। जो अकाल कमीशन नियुक्त किया गया वह किसकी अध्यक्षता में नियुक्त किया गया? रिचर्ड स्ट्रेची की। और इसका जो मुख्य कारण था वह यह था कि अकाल के कारणों पर विचार करना। और अकाल कमीशन ने पीड़ितों की सहायता के लिए, जो भी व्यक्ति अकाल पीड़ित थे उनकी सहायता के लिए प्रत्येक जिले में एक अकाल कोष खोलने की सलाह दी। तो अकाल कमीशन की सलाह ये थी कि जहां जहां अकाल है, अकाल से जो जो लोग पीड़ित है तो उन उन जिलों में, जिन जिन जिलों में भयंकर अकाल है वहां पर एक अकाल कोष खोला जाए। अकाल के समय वायसराय ने 1870 में दिल्ली में अत्यंत शानदार दरबार घोषित किया, सॉरी आयोजित किया, जिसमें महारानी विक्टोरिया को भारत की सामग्री घोषित किया गया। मतलब जिस समय भारत में अकाल पीड़ित, भारत में पूरा अकाल फैला हुआ था, भारत अकाल पीड़ित था, उस समय ब्रिटेन की महारानी विक्टोरिया के भव्य स्वागत के लिए दिल्ली में एक जो शानदार दरबार था उसका आयोजन किया गया। और इसी दौरान विक्टोरिया को कैसरे हिंद की उपाधि प्रदान की गई। तो ये एक भारतीयों के लिए एक बहुत ही विरोध का कारण रहा, क्योंकि संपूर्ण जो भारत था वह अकाल से ग्रसित था और जो राजस्व था वो व्यय किया जा रहा था महारानी विक्टोरिया के स्वागत में, और जिसमें उनको ये कैसरे हिंद की उपाधि प्रदान की जाती। तो 1 जनवरी 1870 को ही ब्रिटेन की महारानी विक्टोरिया को कैसरे हिंद की उपाधि से सम्मानित किया गया था। 1878 में, मतलब 1878 ईस्वी में लिटन ने वर्नाकुलर प्रेस एक्ट पास कर दिया, जिसके द्वारा देसी भाषाओं में प्रकाशित होने वाले समाचार पत्रों पर कुछ प्रतिबंध लगा दिए गए और उनकी स्वतंत्रता छीन ली गई। जो वर्नाकुलर प्रेस एक्ट है वो पास कर दिया गया 1878 में, और इसके द्वारा देसी भाषाओं में प्रकाशित होने वाले कुछ समाचारों पर प्रतिबंध भी लगाया गया। इस प्रकार जो देसी समाचार पत्र थे उनकी जो स्वतंत्रता थी वह कहीं ना कहीं बाधित हुई।
भारत की प्रेस ब्रिटिश नीति की कड़ी आलोचक थी, इसलिए इस पर काबू करने का यह अधिनियम लाया गया था। ये क्यों किया गया अगर बात करते हैं, जैसे कि इसमें अभी बात की कि देसी भाषाओं में प्रकाशित होने वाले समाचार पत्रों पर प्रतिबंध लगाया गया था। कुछ महत्वपूर्ण समाचार पत्र थे जिन पर प्रतिबंध लगाया गया था। तो ऐसा क्यों किया गया था? इसका मुख्य कारण यह था क्योंकि जो भारत की प्रेस थी वह ब्रिटिश की नीतियों की आलोचना करती थी, वह हमेशा इनके जो निगेटिव पॉइंट्स थे जो कि भारत में बहुत ज्यादा व्याप्त थे उनको सामने लाती थी। तो इस पर काबू करने के लिए ही इसका मेन जो उद्देश्य था। और बाद में 1882 में इसके उत्तराधिकारी लॉर्ड रिपिन ने वर्नाकुलर प्रेस एक्ट रद्द कर दिया। लॉर्ड रिपन के बारे में संपूर्ण चर्चा हम अपने अगले वीडियो में करेंगे। तो ये जो रद्द किया गया वह रिपन के द्वारा रद्द किया गया और कब रद्द किया गया? 1882 में। और यह महत्वपूर्ण सवाल यहां से बनता है कि वर्नाकुलर प्रेस एक्ट द्वारा प्रभावित होने वाला प्रथम समाचार पत्र कौन सा था? तो राष्ट्रवादी समाचार पत्र जो सोम प्रकाश था, सोम प्रकाश यह पहला समाचार पत्र था सोम प्रकाश, जो कि प्रभावित हुआ वर्नाकुलर प्रेस एक्ट के द्वारा। तो सोम प्रकाश से संबंधित सवाल अगर एग्जाम्स में आता है तो इसको आप कंफर्म करेंगे कि यह वर्नाकुलर प्रेस एक्ट द्वारा प्रभावित होने वाला प्रथम समाचार पत्र था। आगे बात करते हैं वर्नाकुलर प्रेस एक्ट का समर्थन करने वाला समाचार पत्र कौन था? तो पायनियर जो था, पायनियर ने वर्नाकुलर प्रेस एक्ट का समर्थन किया। वर्नाकुलर प्रेस एक्ट का समर्थन करने वाले समाचार पत्र की अगर बात करते हैं तो उसमें पायनियर का नाम था। 1878 में, मतलब 1878 ईस्वी में भारतीय शास्त्र अधिनियम, भारतीय शास्त्र अधिनियम पारित हुआ। इस अधिनियम में यह निर्धारित किया गया कि बिना लाइसेंस के लोगों को जो शस्त्र हैं वह बेचने से रोका गया। भारतीय शस्त्र अधिनियम, जो यहाँ पर शास्त्र लिख गया है, ये टाइपिंग एरर है, तो भारतीय शस्त्र अधिनियम जो पारित हुआ वह कब पारित हुआ? 1878 ईस्वी में। और इसमें विशेषता क्या रही? इस अधिनियम में विशेषता यह थी कि इसमें बिना लाइसेंस के लोगों को शस्त्र रखने, बेचने इत्यादि से रोका गया था। लेकिन ये एक्ट अंग्रेजों, एंग्लो इंडियन इन पर लागू नहीं होता था, इसलिए इसको एक रंगभेदी कानून कहा गया था। मतलब इसमें यह महत्वपूर्ण था कि इसमें बिना लाइसेंस के जो शस्त्र थे, जो हथियार थे, वो रखने से रोक लगाई गई थी। लेकिन यह अपवाद था किनके लिए? अंग्रेजों के लिए और एंग्लो इंडियंस के लिए। तो इस प्रकार ये एक रंगभेदी कानून कहा गया।
आगे बात करते हैं, लिटन ने इंग्लैंड की सूती मिलों को लाभ पहुंचाने के उद्देश्य से कपास पर लगे आयात शुल्क को कम कर दिया, जिसका बुरा प्रभाव भारत की सूती मिलों पर पड़ा। लिटन ने जो इंग्लैंड की सूती मिलें थी उनका राजस्व बढ़ाने के लिए, उनको लाभ पहुंचाने के लिए जो अहम कदम उठाया वो ये था कि कपास पर लगाए जाने वाले आयात शुल्क को कम कर दिया। तो इसका मेन कारण ये रहा, जो मेन इफेक्ट रहा वो ये रहा कि भारत की जो सूती मिलें थी उन पर बहुत ही बुरा असर पड़ा। लिटन ने अलीगढ़ में अन्य एक महत्वपूर्ण कार्य की अगर बात करते हैं शिक्षा के क्षेत्र में, तो लिटन ने अलीगढ़ में एक मुस्लिम एंग्लो महाविद्यालय स्थापित करवाया था। मुस्लिम एंग्लो महाविद्यालय किसके द्वारा स्थापित किया गया और कहाँ स्थापित किया गया? तो ये जो स्थापित हुआ, ये स्थापित हुआ अलीगढ़ में और इसका नाम था मुस्लिम एंग्लो महाविद्यालय, जो कि लार्ड लिटन के द्वारा ही स्थापित किया गया था। लार्ड लिटन का सबसे दुर्भाग्यपूर्ण और अनुचित कार्य क्या था? वह था 1878 ईस्वी में अफगान युद्ध के, अफगानिस्तान के विरुद्ध युद्ध की घोषणा। और इसमें 1878 ईस्वी में अफगानिस्तान के विरुद्ध युद्ध की घोषणा हुई, यह द्वितीय अफगान युद्ध था जिसमें जान और माल का भारी नुकसान लिटन को उठाना पड़ा। तो यह एक इसके कार्यकाल का सबसे दुर्भाग्यपूर्ण पॉइंट रहा। इसने एक अन्य कार्य किया, भारतीयों को वंचित करने के लिए सिविल सर्विसेज में भारतीय ना पहुंच सके तो इसके लिए इसने जो आयु सीमा थी वह 21 से घटाकर 19 कर दी। और इसका मुख्य कारण यही था कि जो भारतीय हैं वो इस सेवा से वंचित रह सकें, वह सिविल सर्विसेज में परीक्षाओं को सफलतापूर्वक ना हासिल कर सके। तो इस वजह से इसने अधिकतम आयु सीमा थी वो 21 से घटाकर 19 साल कर दी। तो 21 से 19 साल करने का जो श्रेय जाता है वो लार्ड लिटन को जाता है। सो फ्रेंड्स, अगले वीडियो में हम बात करेंगे लॉर्ड रिपन की, जिसके बारे में संपूर्ण चर्चा करेंगे। और जो हमारे बीच के गवर्नर जनरल्स और वायसराय मिस हो रहे हैं उनकी हम विस्तृत चर्चा अपने आने वाले वीडियोस में करेंगे। और यहाँ पर आप बिल्कुल भी आने के क्रम या शासन के क्रम की वरीयता को ध्यान में मत रखें, क्योंकि उनके लिए हमने चर्चा की है अपने आधुनिक भारत के इतिहास की वीडियोस में। लेकिन यहाँ पर जो हम बात कर रहे हैं अगर वायसराय और गवर्नर जनरल्स की, तो यहाँ पर हम वरीयता दे रहे हैं सिर्फ और सिर्फ उनके एग्जाम्स के दृष्टि से जो जो ज़्यादा महत्वपूर्ण है उनको उसी क्रम में हम आपको पेश कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। रेगुलर अपडेट्स पाने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो इसको लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें, जिससे हमारे जितने भी वीडियोस हैं, जितने भी हमारे सीरीज चल रहे हैं, उन सबके नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो सकें। अपने सुझाव में कमेंट बॉक्स में बताएं। हमारे जो टेस्ट की सीरीज चल रही है जिसमें हम अपने रेगुलर टॉपिक्स के टेस्ट की चर्चा करते हैं, उनका हिस्सा बने। Thanks for watching, thank you.